गरिमा अपने पती और दोनों बच्चों के साथ आईस्क्रीम खाने गई थी गरिमा को हमेशन लगता कि जितनी बचचत वो कर पाए अपने परिवार के बदले खुद बलेदान किया करती, काफी साक्रिपाइस किया करती लेकिन उसे लगता कि उसके परिवार को हर खुशी मिलने चाहिए तो पती ने हर किसी से पूछा कौन से फ्लेवर का आईस्क्रीम चाहिए? गरिमा ने कहा कि मेरे लिए नहीं उसके बच्चों ने एक-एक आईस्क्रीम ख़द्म करके दूसरे आईस्क्रीम का ओर्डर दे दिया उसके पती ने फिर गरिमा से पूछा, करिमा कौन सा आईस्क्रीम तुमाए लिए? गरिमा ने फिर कहा, मेरे लिए नहीं ना गरिमा को लग रहा था कि वो जो बचट कर रही है, वो उसके परिवार के खुशी में काम आएगी बच्चे जादा खुश हो जाएंगे, एक और आईस्क्रीम खालेंगे उसके पती ने गरिमा से कहा, गरिमा अपने साथ और मेरे साथ ये मत करो मुझे एक खुश-खुशाल बीवे चाहिए, एक बलिदान के मूरत नहीं एक समाय आएगा जब मैं और तुम्हारे बच्चे ये अनुमान लगा लेंगे कि तुम्हें तो कुछ चाहिए ही नहीं और इसलिए हम शायद तुम्हें पूशना भी बंद करतेंगे और उसे ना चाहते हुए भी अपने परिवार की कुछ बूड़ी औरते ही याद आने लगी थी जो अभी सुम्हें में कहती हैं कि पती और बच्चों के लिए इतना कुछ किया लेकिन क्या फायदा? उन्हें तो हमारी पड़ी भी नहीं उनके बच्चे घूम कर कहते हैं कि तो किसने कहा था अपसे? इतना बलिदान करने के लिए अर्थात जो माएं अपने ग्लास का दूद अपने बच्चों को दे दे थी अपने हिस्से का सब कुछ बच्चों को दे दे थी जब हेल्थ प्रॉब्लम्स आएंगी तब ये विचार जरूर से आएंगे बलिदान की मूरत ना बने अपना खयाल रखे और जो आईने में दिखाए देता है ना वो सबसे इंपोर्टन व्यक्ती है उसका ध्यान रखना आपका फर्ज है एरोप्ले में भी सिखाते हैं ना इमोजिंसी की टाइम पे अपना ऑक्सिजन मास्क पहले लगाएं दूसरी ये मदद बाद में करने जाएं अपना खयाल रखें वो कहते हैं ना कि खुद से जीतने की जिद है मुझे खुद को ही हराना है मैं जमानी की भीर नहीं मुझ में ही जमाना है सलाम दूआ वणकम प्रणाम सत्सरीय काल केमचो सारूच है अमदवाद आखोई मारूच है अगर ये कहानी आपको पसंद आती है तो रोज सुबा साथ बजे ट्यून इन कीजे 94.3 MyFM पर मुझे आपका इंतिजार रहेगा अर्चना की ओर से